नमस्कार, आप देख रहे हैं khabar media. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए एक ऐसी खबर लेकर के आया हूं जिसे सुनने के बाद आप सभी को ये विश्वास हो जाएगा कि आज भी Sushant Singh Rajput और उनके चाहने वालों को बहुत ज़्यादा परेशान किया जा रहा है। जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि अभी हाल ही में Sushant Singh Rajput की एक बेहद ही करीबी दोस्त हैं, उनको भी दोस्तों इस टाइम पर धमकियाँ मिलना चालू हो गई है और ये धमकियाँ कोई और नहीं बल्कि बॉलीवुड के गैंगबाज दे रहे हैं। आप सभी को पता होगा कि Sushant Singh Rajput से किस तरह से बॉलीवुड वालों ने अपनी दुश्मनी निकाली और उसका नतीजा ये है कि आज Sushant Singh Rajput हमारे बीच नहीं हैं। लेकिन इसी बीच एक ऐसी खबर आ रही है जिसे सुनने के बाद आप सभी को ये विश्वास हो जाएगा कि Sushant Singh Rajput के आज भी बॉलीवुड वाले पीछे पड़े हुए हैं। जी हां, आपको बता दें कि Sushant Singh Rajput की दोस्त को बॉलीवुड का एक पीआर गैंग कर रहा है परेशान, दिवंगत एक्टर के लिए उठाती रही हैं आवाज़। दोस्तों, अगर आप भी Sushant Singh Rajput के लिए आवाज़ उठाएंगे तो निश्चित तौर पर ऐसा हो सकता है कि कल को आपको भी धमकियां लोग देने लग जाएं, क्योंकि Sushant Singh Rajput की एक दोस्त के साथ ठीक ऐसा ही हुआ है और इसके बाद दोस्तों पूरी तरह से इस केस में अब बवाल मच गया है। आखिर वो कौन से लोग हैं और किस दोस्त को ये धमकियां मिली हैं वो जानना आपके लिए जरूरी है, इसलिए ध्यान से देखिए। आपको बता दें, बॉलीवुड के दिवंगत अभिनेता Sushant Singh Rajput की एक दोस्त इन दिनों मुश्किलों का सामना कर रही हैं। उनकी इस दोस्त का नाम है स्मिता पारिख। दोस्तों, स्मिता पारिख ने खुलासा किया है कि बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री का एक पेड पीआर गैंग उन पर और उनके परिवार पर हमले करके परेशान कर रहा है, जिसके बाद स्मिता पारिख के सपोर्ट में Sushant Singh Rajput की बहन भी आ खड़ी हैं। स्मिता पारिख ने पेड पीआर गैंग के बारे में अपने ट्विटर अकाउंट पर लिखा, सत्य और न्याय का रास्ता मेरे लिए जिंदगी का रास्ता है, कोई फर्क नहीं पड़ता पीआर गैंग कितना भी गिरा हुआ क्यों ना हो। यह गैंग मेरे बेटे की अनाधिकृत तस्वीरों का इस्तेमाल करके मुझ पर हमला कर रहा है। कानून आपको अपना रास्ता दिखाएगा, खैर मुझे मेरे चुने हुए रास्ते से कोई नहीं रोक सकता। आपको आपका कर्म देखेंगे और हम अपने अजय Sushant Singh Rajput के साथ खड़े होंगे। स्मिता पारिख के इस ट्वीट पर Sushant Singh Rajput की बहन प्रियंका सिंह ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने स्मिता के ट्वीट पर लिखा, सच में हमेशा की तरह मजबूत और हट रहे। सोशल मीडिया पर स्मिता पारिख और प्रियंका सिंह के ट्विटर तेजी से वायरल हो रहे हैं। Sushant Singh Rajput के फैंस और तमाम सोशल मीडिया यूजर्स उन दोनों के ट्वीट्स पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। दोस्तों, गौरतलब है कि Sushant Singh Rajput की दोस्त स्मिता पारिख उस समय जब उन्होंने दिवंगत अभिनेता Sushant Singh Rajput का साथ देने की कोशिश की थी और इसके बाद से मैं आपको बता दूं कि स्मिता पारिख ने लगातार Sushant Singh Rajput को न्याय दिलाने की कोशिश की और उसका नतीजा ये निकला कि अब दोस्तों स्मिता पारिख को भी धमकियां मिलने लग गई हैं। मैं आपको बता दूं कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ है जब किसी Sushant Singh Rajput के फैंस को या उनके चाहने वालों को धमकी मिली है, बल्कि इससे पहले भी इस तरह की घटनाएं कई बार घटित हो चुकी हैं और जो भी Sushant Singh Rajput के लिए न्याय की लड़ाई लड़ता है उनको इस तरह की धमकियां मिलने लग जाती हैं और अब स्मिता पारिख भी इसका निशाना बनी है, जिसके बाद Sushant Singh Rajput की बहन का गुस्सा भी फूटा है और वो कह रही हैं इस तरह की हरकतें निश्चित तौर पर नहीं होनी चाहिए। अब देखना है कि इस पे दोस्तों किस तरह से कार्रवाई होती है और देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि आखिर वो कौन से लोग हैं जो कि धमकियां दे रहे हैं। निश्चित तौर पर इनका Sushant Singh Rajput के साथ जो घटना हुई है उससे जरूर कोई ना कोई संबंध होगा। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।